नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप Live Cities dot in देख रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। लोजपा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष और रामविलास पासवान के भाई Pashupati Paras ने भाजपा को अल्टीमेटम दे दिया है। दरअसल यह अल्टीमेटम सीट शेयरिंग को लेकर है। उन्होंने कहा कि भाजपा को 31 December तक सीट शेयरिंग पर फैसला कर लेना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा है कि Amit Shah इस मामले पर ध्यान दे, क्योंकि जो घटक दल हैं उन्हें सम्मान नहीं मिल रहा। Pashupati Paras ने साफ तौर पर कहा है कि 7 सीटों से कम पर नहीं मानेंगे। इस बात के साथ साथ उन्होंने भाजपा को अल्टीमेटम भी दिया सीट शेयरिंग को लेकर। और कल लोक जनशक्ति पार्टी के संसदीय दल के नेता यानी कि चिराग पासवान द्वारा किए गए ट्वीट्स को सही ठहराया है। इन ट्वीट्स में भी चिराग पासवान ने सीट शेयरिंग को लेकर जल्दबाजी अपना करने की बात की थी, कहा था कि सीट शेयरिंग को लेकर जल्दी फैसला हो जाना चाहिए। अब इस बयान का समर्थन Pashupati Paras ने भी किया है और बेहद ही सख्त अंदाज में, सख्त लहजे में यह चेतावनी, अल्टीमेटम भाजपा को दिया है कि 31 December तक फैसला हो जाए सीट शेयरिंग पर। Amit Shah को भी कहा है कि इस बात पे ध्यान दे। साथ ही साथ जो बड़ी बात उन्होंने कही वह है यह है कि 7 सीटों से कम पर लोजपा नहीं मानेगी। आपको बता दें कि भाजपा और जदयू ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिल्ली में Amit Shah और नीतीश कुमार साथ खड़े हुए थे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया था कि भाजपा जदयू बराबर बराबर सीटों पर चुनाव लड़ेगी। कितनी सीटें होंगी इसका ऐलान नहीं हुआ था। उसके बाद रालोसपा का कहना है कि सम्मानजनक सीटें ना मिलने के कारण वो एनडीए गठबंधन से बाहर आ गई। अब जो फॉर्मूला बचता है वो 17-17 या 18-18 का है। 17-17 हुआ तो लोजपा के लिए बचती हैं 6, 18-18 हुआ तो लोजपा के लिए बचती हैं 4। फॉर्मूले जो अभी मीडिया की गलियारों से निकलकर सामने आ रहे थे उसमें यह कहा जा रहा था कि लोजपा को 4 सीटें मिलेंगी, एक सीट पे रामविलास पासवान को राज्यसभा भेजा जाएगा और 18-18 पर भाजपा और जदयू। लेकिन आज Pashupati Paras द्वारा दिए गए इस बयान के बाद कहीं ना कहीं एनडीए गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। Pashupati Paras ने साफ दावा कर दिया है कि 60 सीटों पर कम से कम पर नहीं मानेंगे। इस सिचुएशन में अगर भाजपा जदयू 17-17 पर लड़ती है तो 6 जाएंगी लोजपा के पाले में और एक जो मिल सकता है वो रामविलास पासवान का राज्यसभा का टिकट होगा। बहरहाल अब आगे बिहार की राजनीतिक गलियारों में क्या कुछ बदलाव होती हैं, इसके तमाम अपडेट्स Live Cities लगातार आप तक पहुंचा रहा है। आप हमारे Facebook पेज को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मेरे साथ सहयोगी सुजीत सागर हैं और हम लगातार आप तक बिहार से जुड़े तमाम अपडेट्स पहुंचा रहे हैं। धन्यवाद।